बजन सैंता अध्याय सत्ताइस यहोवा परमिश्वर मेरी जोती और मेरा उद्धार है मैं किस से डरूं? यहोवा मेरे जीवन का दिर्ण गढ़ ठेरा है मैं किसका भैखाऊं? जब कुकर्मियों ने जो मुझे सताते और मुझी से बहर रखते थे मुझे खा डालने के लिए मुझे पर चढ़ाई की तब वे ही ठोकर खाकर गिर पड़े चाहे सेना भी मेरे बिरुद्ध छावनी डाले तो भी मैं ना डरूंगा चाहे मेरे बिरुद्ध लड़ाई ठन जाए उस दसा में भी मैं हियाओ बाधे निश्चिंत रहूंगा एक वर मैंने यहुआ से मांगा है उसी के यत्न में लगा रहूंगा कि मैं जीवन भर यहुआ के भवन में रहने पाऊं जिससे यहुआ की मनोहर्ता पर दिष्ट लगाए रहूं और उसके मंदिर में ध्यान किया करूं क्योंकि वह तो मुझे भीवद्दी के दिन में अपने मंड़प में छीपा रखेगा अपने तंबू के गुपत अस्थान में वह मुझे छीपा लेगा और चटान पर चढ़ाएगा अब मेरा सिर्ष मेरे चारो और के सत्रों से उँचा होगा और मैं यहुआ के तंबू में जैजेकार के साथ बलेदान चड़ाऊंगा और उसका भजन गाऊंगा हे यहुआ मेरा सब्द सुन मैं पुकारता हूं तू मुझे पर अनुग्रह कर और मुझे उत्तर दे तूने कहा है मेरे दर्शन के खोजी हो इसलिए मेरा मन तुछ से कहता है हे यहुआ तेरे दर्शन का मैं खोजी रहूंगा अपना मुख मुझे ना छिपा अपने दास को प्रोद करके ना हटा तू मेरा सहायक बना है हे मेरे उद्धार करने वाले परमिश्वर मुझे त्याग न दे और मुझे छोड़ न दे मेरे माता पिता ने तो मुझे छोड़ दिया है परन्तु यहुआ मुझे सम्हा लेगा हे यहोवा अपने मार्ग में मेरी अगवाई कर और मेरे द्रोहियों के कारण मुझको चौरस रास्ते पर ले चल मुझको मेरे सताने वालों की इच्छा पर न छोड़ क्योंकि जूठे में साच्छी जो उपत्रो करने की धुन में हैं मेरे विरुत उठे हैं यदि मुझे विश्वास न होता कि जीवतों की पृत्वी पर यहोवा की भलाई को देखूंगा तो मैं मुर्छित हो जाता यहोवा की बाट जो हता रहे ही आवांत तेरा हिर्दे द्रण रहे हां यहोवा ही की बाट जो हता रहे आमीन